हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Himachal Pradesh set exam 2018 history का paper थ्री। इसका पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रथम बार किस काल में प्राकृतिक अनाज प्रयोग करने के औजार मिलते हैं? प्राकृतिक अनाज प्रयोग करने के औजार मध्य पाषाण काल में मिलते हैं। निम्नलिखित में से प्रथम बार किस सांस्कृतिक काल में कैपस्टोन का प्रयोग किया गया, इसकी पहचान कीजिए। कैपस्टोन का प्रयोग महापाषाण काल में किया गया। भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भागों में प्रथम बार किस खाद्यान्न को उगाया गया? प्रथम बार उगाया गया था जौ को। यह पहचान कीजिए कि पक्की मिट्टी के दोहरे हब वाले पहिए निम्नलिखित में से किस काल में बनाए गए? ये बनाए गए थे विकसित हड़प्पा काल में। निम्नलिखित में से किसके काल में प्रथम बार लोह का प्रयोग पाया गया? प्रथम बार लोह का प्रयोग चित्रित धूसर मृदभांड काल में पाया गया था। बहुजन हिताय नामक दार्शनिक अवधारणा का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? यह प्रतिपादन बौद्ध धर्म के द्वारा किया गया था। गैर हड़प्पाई ताम्रपाषाण काल में विकास की दर नगरीकरण हासिल नहीं कर पाई, क्योंकि प्राकृतिक संसाधनों का उपयुक्त प्रयोग करने के लिए अनुकूल तकनीक उपलब्ध नहीं थी। आर्यों के अत्यंत कर्मकांडवादी धर्म व ब्राह्मणों के प्रभुत्व के विरुद्ध प्रथम प्रतिक्रिया से मिली। प्रथम प्रतिक्रिया उपनिषदों से मिली। Option A. ग्रीक इतिहासकार हेरोडोटस के अनुसार गांधार अकमेनियन साम्राज्य की कौन सी संख्या का प्रांत था? यह था बीसवां प्रांत। निम्नलिखित में रूपदर्शक नामक शब्दावली का सही अर्थ पहचानिए। रूपदर्शक का सही अर्थ है मुद्रा निरीक्षक। निम्नलिखित में से प्रथम बार किसने पोटीन के सिक्के जारी किए? पोटीन के सिक्के सातवाहन शासकों ने जारी किए थे। निम्नलिखित में से किसने पश्चिमी भारत के शकों के सिक्कों का अनुकरण कर चांदी की मुद्राओं को जारी किया? वह शासक था चंद्रगुप्त द्वितीय। निम्नलिखित को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। इनमें सबसे पहले जन, उसके बाद जनपद, उसके बाद महाजनपद और फिर साम्राज्य। Option D. निम्नलिखित पदों को क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। इनमें जो सबसे पहले होगा चक्रवर्ती, उसके बाद महाराजा धीराज, फिर महाराज और फिर राजा। Option C. बौद्ध संगीतियों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। सबसे पहले पहली बौद्ध संगीति जो है वह राजगृह में हुई थी, दूसरी बौद्ध संगीति वैशाली में हुई थी, तीसरी पाटलिपुत्र में और चौथी कश्मीर में संपन्न हुई थी। Option B.
नेक्स्ट है, सूची एक की पुस्तकों को सूची दो के लेखकों से सुमेलित कीजिए। मृच्छकटिकम जो पुस्तक है वह है शूद्रक की, दस गीतिका सूत्र आर्यभट्ट की है, पंच सिद्धांतिका वराहमिहिर और योगाचार असंग। ऑप्शन बी। सूची एक के अभिलेखों को सूची दो के राजाओं के साथ सुमेलित कीजिए। नासिक गुहा अभिलेख पुलुमावी से संबंधित है, मधुबन ताम्र प्लेट हर्षवर्धन, पूना ताम्र प्लेट अभिलेख प्रभावती गुप्ता, मथुरा प्रस्तर स्तंभ अभिलेख चंद्रगुप्त द्वितीय। ऑप्शन ए। निम्नलिखित को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। यह क्वेश्चन जो है वह आयोग के द्वारा डिलीट कर दिया गया था। निम्नलिखित को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। इनमें सबसे पहले प्रथम नगरीकरण जो कि सिंधु घाटी सभ्यता काल में दिखाई पड़ता है, उसके बाद ताम्र संग्रह, उसके बाद धर्मचक्र परिवर्तन और फिर संगम काल। ऑप्शन ए। सूची एक की पुस्तकों को सूची दो के लेखकों से सुमेलित कीजिए। मुद्रा राक्षस पर टीका लिखने वाले थे ढूंढीराज, वृत्तकथा मंजरी क्षेमेंद्र, मतविलास प्रहसन महेंद्र वर्मन और राजतरंगिणी कल्हण। निम्नलिखित का कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। इनमें सबसे पहले काल आता है धर्मपाल, पाल वंश से संबंधित है। उनके बाद जो है नेक्स्ट है राजेंद्र प्रथम, उसके बाद कीर्तिवर्मन चंदेल का काल आता है और फिर गोविंद चंद्र गहडवाल का। ऑप्शन ए। महापाषाणीय संस्कृति का स्वरूप प्रमुखतया ग्रामीण था, जो कि सही कथन है। जीविका से आगे का स्तर हासिल करने के लिए कारगर तकनीक, तकनीकी जानकारी उपलब्ध नहीं थी, यह भी सही है। दोनों ही कथन सही है और आर ए की सही व्याख्या है। द्वितीय नगरीकरण मध्य गंगा मैदान में घटित हुआ, जो कि सही कथन है। उपजाऊ भूमि व मीठा पानी बहुतायत में उपलब्ध है, यह कथन सही नहीं है। ए सही है किंतु आर सही नहीं है। नेक्स्ट है कथन ए, प्रथम व अंतिम बार लगभग सभी कुषाण पुरास्थलों से काफ़ी बड़ी संख्या में तांबे के सिक्के प्राप्त हुए हैं, जो कि सही है। इस काल में काफ़ी बड़ी संख्या में तांबे के सिक्के बनाए गए व सामान्य प्रयोग के लिए उपलब्ध कराए गए, यह भी सही है। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है।
गुप्त काल की पूरा बस्तियों के उत्खनन में नगरीकरण के हवास की प्रमुख प्रवृत्ति देखी गई है, जो कि सही कथन है। नगरीकरण की अन्य विशेषताओं व सिक्कों का विशेष अभाव है, यह भी सही है। ए और आर दोनों सही हैं, वह आर ए की सही व्याख्या है। अबुल फजल, जिसने गजनी के सुल्तान महमूद की निर्दोष व्यक्तियों का खून बहाने के लिए बुराई की है, वह इस सुल्तान की तारीफ इन शब्दों में करता है कि इस सुल्तान ने अच्छे और महान कार्य किए। वह है कुतुबुद्दीन ऐबक। नीचे दिए गए युग्मों में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? खैर उल मजलिस, शेख नसीरुद्दीन चिराग देहलवी के वार्तालाप, सुरूर सुदूर, शेख हमीदुद्दीन सूफी नागौरी के वार्तालाप, फवायद उल फवाद, शेख निजामुद्दीन औलिया के वार्तालाप और जवामा उल कालीम गुलबर्ग के सूफी सैयद मोहम्मद गेसुदराज के वार्तालाप देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत के उन दो इतिहासकारों की पहचान कीजिए जिन्होंने एक ही शीर्षक तारीख फिरोज़शाही के नाम से अपनी पुस्तकों का लेखन किया। वे इतिहासकार हैं शम्स सिराज अफीफ तथा जियाउद्दीन बर्नी। नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन व कारण। कथन ए, सुल्तान इल्तुतमिश की नीतियाँ कट्टर धार्मिक गुरुओं की राय तथा उनके धार्मिक उपदेशों से बहुत प्रभावित थी। यह कथन सही नहीं है। सुल्तान इल्तुतमिश ने अपने दरबार में बराबर धार्मिक कार्य कार्यालयों का आयोजन कर उलेमाओं का संतुष्ट किया हुआ था। यह सही है। ए सही नहीं है, वह आर सही है। नेक्स्ट है, सुल्तान ने काजी से पूछा कि क्या शरीयत में उन भ्रष्ट शासकीय अधिकारियों के लिए किसी प्रकार की सजा का जिक्र है जो जनता के धन का गबन करते हैं, रिश्वत कबूल करते हैं, पैसे की गलत गिनती करते हैं। उत्तर था कि शरीयत सार्वजनिक कानून के मामले में बिल्कुल खामोश है। इस सुल्तान की पहचान कीजिए। यह सुल्तान है अलाउद्दीन खिलजी। सुल्तान फिरोज तुगलक ने पुराने सुल्तानों और बड़े अमीरों द्वारा बनाई गई इमारतों की मरम्मत और नवीनीकरण करवाने में गहरी रुचि दिखलाई। उसके समय में एक स्मारक जिसे आकाशीय विद्युत से क्षति पहुँची थी, फिरोज तुगलक ने न सिर्फ उसकी मरम्मत करवाई बल्कि उसे और ऊंचा भी उठाया। वह है कुतुब मीनार, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने दिमागी तौर पर बीमार मरीजों के इलाज की व्यवस्था की और उन्हें अस्पताल में रखा? वह सुल्तान है फिरोज तुगलक, ऑप्शन बी। शेख नूरुद्दीन ने किस सूफी सिलसिले की स्थापना की? शेख नूरुद्दीन ने कश्मीर में ऋषि सिलसिले की स्थापना की थी।
निम्नलिखित में से किसने जौनपुर को दारुस सुरूर का नाम दिया और इसे सांस्कृतिक केंद्र बनाया, जहाँ विद्वान और कवि एवं संत एकत्रित होते थे और राजधानी उनसे प्रकाशमान हो जाती थी? मलिक सरवर ने, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कश्मीर के किस सुल्तान ने महसूस किया कि दो संस्कृतियों के समन्वय के लिए हिंदुओं के प्रसिद्ध कार्यों की का फारसी में एवं मुस्लिम कार्यों का संस्कृत और कश्मीरी में अनुवाद महत्वपूर्ण है? वह सुल्तान है सुल्तान जैनुल आबिदीन। दक्षिण भारत की किस भाषा में कंबन ने रामायण का ग्यारहवीं शताब्दी में संकलन किया था? ग्यारहवीं शताब्दी में तमिल भाषा में रामायण का संकलन किया गया था। बाबर ने आगरा से किसके लिए एक जड़ाऊ कलमदान, एक स्टूल के साथ बाबरी लिपि की वर्णमाला एवं लिपि में लिखे गए खंडों को काबुल भेजा था? यह भेजा था हिंदाल के लिए। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? अकबर का जन्म जो है अमरकोट में हुआ था, सही है। जहांगीर का फतेहपुर सीकरी, यह भी सही है। शाहजहां सरहिंद, यह जो है वह सही नहीं है। शाहजहां का जन्म लाहौर में हुआ था। औरंगजेब दाहोद, यह सही है। ऑप्शन सी जो है वह सही नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित लेखों एवं स्रोतों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? गुलबदन बेगम हुमायूं नामा जो कि सही है। भीमसेन नुस्खा दिलकुशा, यह भी सही है। जौहर आफ्ताब जी जहार चहार गुलशन, यह सही नहीं है। खफ़ी खान मुतकब उत यह भी सही नहीं है। खफ़ी खान की पुस्तक है मुतकब उन लुआब और मुतकब उत जो है यह पुस्तक है बदायूनी की। तो ऑप्शन सी और डी जो है वह सही नहीं है। नेक्स्ट है, भारत और उज्बेकिस्तान के शासक अकबर और अब्दुल्ला खान उज्बेक किस स्थान को दोनों साम्राज्य की सीमा के रूप में निर्धारित करने के लिए सहमत हुए? हिंदू कुश को जो है वह सीमा निर्धारित करने के लिए सहमत हुए थे। ऑप्शन ए। सयूरगाल संस्था मुगलों के साथ भारत में कहाँ से आई? यह आई थी सेंट्रल एशिया से। निम्नलिखित में से कौन शहजादे सलीम के शिक्षक थे? शहजादे सलीम के शिक्षक थे अब्दुल रहीम खान खाना और शेख अब्दुल नबी। ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से किस बादशाह ने आदेश दिया कि खालिसा भूमि और जागीरों में बुलगर खाने खोले जाएं, जहां गरीबों के लिए पका हुआ खाना उपलब्ध कराया जाए, ताकि वहां के निवासियों और यात्रियों दोनों को ही उसका फायदा मिल सके? वह सुल्तान है जहांगीर। ऑप्शन ए। अल तमगा अथवा अल्तून तमगा जागीर को शुरू करने के पीछे जहांगीर का उद्देश्य था। इसका उद्देश्य था प्रत्येक अमीर को स्थायी आवंटन के अंतर्गत अपना पैतृक स्थान रखने की इजाज़त। Option C.
निम्न में से किस यूरोपीय यात्री ने टिप्पणी की कि साम्राज्ञी नूरजहां ने पूरे साम्राज्य में आनंददायक बागों, महलों एवं सरायों का निर्माण अपनी छवि तथा प्रसिद्धि को बढ़ाने के लिए किया था? वह यूरोपीय यात्री है एफ पेलसार्ट। उम्र को ध्यान में रखते हुए नीचे दिए गए बादशाह शाहजहां के पुत्रों की सूची को बड़े से छोटे में क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। शाहजहां का सबसे बड़ा पुत्र था दारा शिकोह, उसके बाद शाह शुजा, फिर औरंगजेब और फिर मुराद। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, 1603 में बीजापुर से लौटकर आने वाले एक शासकीय दूत ने अकबर को तंबाकू के साथ एक हुक्का भेंट किया, जो कि सही है। 20 वर्षों के अंदर जहांगीर ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया, यह भी सही कथन है। शाहजहां के शासनकाल में अभिजात वर्गीय परिवारों में सुगंधशाला में इसका प्रयोग होने लगा, यह भी सही है। 1634 में सूबा सिंध की सरकार सहवान की कर रहित फसलों में इसको दर्ज किया गया, यह कथन सही नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन से कथन सही हैं? ऑप्शन ए, गुरु गोविंद सिंह के शिष्य बंदा बहादुर ने उनके जीवन काल में ही एक विशाल विद्रोह किया, यह कथन सही नहीं है। बहुत से सिख इस विद्रोह में शामिल नहीं हुए, यह भी सही नहीं है। 1716 में बंदा बहादुर का वध कर दिया गया, यह सही कथन है। चक गुरु में सालाना सरबत खालसा की प्रथा थी, प्रत्येक सरदार ने अपने लिए एक पृथक भूभाग बनाना चाहता था, यह सही है। ऑप्शन सी और डी सही कथन है। नेक्स्ट है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन ए और कारण आर. कथन ए, फ्रांसीसी यात्री जीन डी थेवनोट लिखता है कि बुरहानपुर के लोग प्राय ताप्ती नदी को, नदी का पानी नहीं पीते हैं, जो कि सही है। ताप्ती नदी का पानी बहुत मीठा था, यह कथन सही नहीं है। तो ए सही है किंतु आर गलत है। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए पेशवाओं को उनके कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। पहले पेशवा थे बालाजी विश्वनाथ, उसके बाद पेशवा बने बाजीराव प्रथम, उनके बाद बाजीराव बालाजी बाजीराव पेशवा बने और फिर माधवराव। ऑप्शन सी। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के रेगुलेटिंग एक्ट ने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की अवधि कितनी नियत की? इसकी अवधि नियत की थी चार वर्ष। Option C.
राजा नंद कुमार ने वारेन हेस्टिंग्स के विरुद्ध मीर जाफ़र की विधवा से रिश्वत लेने की शिकायत की। रिश्वत में कितना रुपया था? रिश्वत में तीन पॉइंट पचास लाख था। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी के चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान की पराजय तथा मृत्यु के उपरांत अंग्रेज़ों ने किस निम्नलिखित राजवंश के नाबालिग बालक को मैसूर का नरेश बनाया? वाडियार राजवंश के। ऑप्शन ए। निम्न में से कौन सा वक्तव्य औपनिवेशिक कालीन भारतीय निकास के स्रोतों के बारे में सही नहीं है? ऑप्शन ए, गृह व्यय पर बहुत ज़्यादा पूंजी का लगना, जो कि सही है। विदेशी कर्जे का ब्याज, यह भी सही है। दो बिलियन पाउंड का अधिशेष फंड स्थापित करना, यह सही नहीं है। इंग्लैंड से लेखन सामग्री खरीदने की सरकारी नीति, यह भी सही है। ऑप्शन सी जो है वह सही नहीं है। नेक्स्ट है, ब्रिटिश सरकार में सिंध को किसने मिलाया? सिंध को मिलाने वाले थे लॉर्ड एलनबरो। बर्मा के साथ किस युद्ध के पश्चात अंग्रेज़ों ने मांडले के स्थान पर रंगून को अपनी राजधानी बनाया? तृतीय एंग्लो बर्मा युद्ध के पश्चात जो है वो रंगून को अपनी राजधानी बनाया था। ऑप्शन सी। निम्न में से कौन सी हंटर आयोग की सिफारिश नहीं थी? ऑप्शन ए, प्राथमिक शिक्षा का कंट्रोल म्यूनिसिपल तथा डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स को, यह थी। व्यावसायिक शिक्षा में सुधार, यह भी थी। उच्च शिक्षा के लिए निजी संस्थाओं को लगाना, आठवीं कक्षा तक स्त्री शिक्षा अनिवार्य करना, यह जो है वह हंटर आयोग की सिफारिश नहीं थी। ऑप्शन डी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम भारतीय महिला को अध्यक्ष चुना गया? कानपुर अधिवेशन 1925 में सरोजिनी नायडू को अध्यक्ष चुना गया था। निम्न किस अधिनियम ने ब्रिटिश आईसीएस नौकरशाही को प्रथम बार भारतीय मंत्रियों के अधीन किया? यह किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा। ऑप्शन सी। हंटर आयोग की नियुक्ति किसकी रिपोर्ट तैयार करने के लिए हुई थी? हंटर आयोग की नियुक्ति हुई थी जलियांवाला बाग पर रिपोर्ट तैयार करने के लिए। जलियांवाला बाग में जो हत्याकांड हुआ था उस पर रिपोर्ट तैयार करने के लिए हुई थी। ऑप्शन ए। 1920 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा असहयोग आंदोलन चलाने के निर्णय के बारे में निम्न में क्या सही नहीं है? ऑप्शन ए, इसके लिए मत करवाया गया था, जो कि सही है। यह सर्वसम्मति द्वारा फैसला नहीं लिया गया, यह भी सही है। लगभग 40 प्रतिशत प्रतिनिधियों ने इसके विरुद्ध मत दिया, यह भी सही है। मुश्किल से 10 प्रतिशत ने इसके विरुद्ध मत दिया, यह कथन सही नहीं है। नेक्स्ट है, सुभाष चंद्र बोस द्वारा निर्मित रानी झांसी रेजिमेंट में शामिल होने वाली प्रथम महिला कौन थी? वह थी लक्ष्मी सहगल, ऑप्शन सी। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे बनाया गया था? संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। सूची एक में व्यक्ति दिए गए हैं व सूची दो में एसोसिएशन। गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा स्थापना की गई थी सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की। द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना की गई थी। काशीनाथ त्रियंबक के द्वारा बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक में लेखक दिए गए हैं व सूची दो में उनकी कृतियाँ दी गई हैं। एस एन सेन की कृति है 1857, बीजी तिलक की है the ancient home of the Aryans, Dayanand Saraswati की कृति है वेद रहस्य और राम मोहन राय की है the precepts of Jesus. Option B. सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। यहाँ भी सूची एक में लेखक दिए गए हैं व सूची दो में कृतियाँ दी गई हैं। सी ए बाइली की जो कृति है वह है the local roots of Indian politics. M N Srinivas की है social change in modern India. T R Trotman की है आर्यंस एंड ब्रिटिश इंडिया और एस गोपाल की है the viceroyalty of Lord Ripon. Option C. दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन और कथन ए और कारण आर. कथन ए, राजा राममोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का जनक कहा जाता है, जो कि सही है। उसने ईसाई धर्म पर एक पुस्तक लिखी, यह भी सही है। ए तथा आर दोनों सही हैं, किंतु ए की सही व्याख्या आर नहीं है। भारत सरकार अधिनियम 1919 की प्रस्तावना में किए गए वायदे को सरकार ने दृढ़ता से अपनाया, जो कि सही कथन है। यह निसंदेह उत्तरदायी सरकार के प्राप्त करने की दिशा में एक निश्चित कदम था, यह भी सही है। दोनों ही कथन यहाँ सही है और आर ए की सही व्याख्या है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, टीपू सुल्तान जैकोबिन क्लब का सदस्य बना, सही कथन है। राज्य में व्यापार एवं वाणिज्य को बढ़ाने के लिए उसने अत्यंत प्रयत्न किए, यह भी सही है। दोनों ही कथन सही है, किंतु एक ही सही व्याख्या आर नहीं है। नेक्स्ट है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन ए और कारण आर. कथन ए, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में बहुत से स्थानों पर किसानों ने भाग लिया, जो कि सही है। अंग्रेजी सरकार की भू राजस्व मांग बहुत अधिक थी, यह भी सही है। दोनों ही कथन यहाँ सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। कथन और कारण वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट, लंदन में द्वितीय गोलमेज कॉन्फ्रेंस बिना कुछ प्राप्त किए समाप्त हुई, जो कि सही है। गांधी जी ने भगत सिंह की जेल से रिहाई की पूर्व शर्त रखी थी, यह कथन जो है वह सही नहीं है। ए सही है किंतु आर गलत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित गवर्नर जनरल को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए तथा दिए गए कूटों में से सही उत्तर का चयन कीजिए। इनमें सबसे पहले काल आता है लॉर्ड कॉर्नवालिस का, उसके बाद सर जॉन शोर का काल आता है, उनके बाद लॉर्ड वेलेजली और फिर लॉर्ड मिंटो। नेक्स्ट है, निम्न वक्तव्यों पर विचार कीजिए तथा सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन ए, क्रिप्स मिशन प्लान ने भारत के विभाजन को स्वीकार किया, यह कथन सही नहीं है। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अवध को अंग्रेजी राज्य में मिलाया गया, यह सही कथन है। लॉर्ड कर्जन के समय एक पृथक लोक निर्माण विभाग बना, यह सही नहीं है। नेहरू रिपोर्ट ने मौलिक अधिकार हस्तावित प्रस्तावित किए, यह सही है। कथन दो और चार जो है वह सही है। नेक्स्ट है, किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा धर्मनिरपेक्ष शब्द को भारतीय संविधान में जोड़ दिया है? यह शब्द भारतीय संविधान में जोड़ा गया था बयालीसवें संशोधन के द्वारा। पुस्तकें तथा रिकॉर्ड मूल स्रोतों के आंकड़ों में किसके हैं? ये है समाज विज्ञान शोध में, ऑप्शन डी। इसी के साथ जो है हमारा पेपर कंप्लीट होता है। धन्यवाद।